ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। अब सेकंड पॉइंट, लेट मान लीजिए एफ एक्स का ग्राफ जी एक्स के ग्राफ और एच एक्स के ग्राफ के बीच में लाई कर रहा है, ये ठीक है हमेशा, and limit x is tending towards a g x is equals to limit x is tending towards a h x is equals to L, ठीक है। Then limit x is tending towards a f x will also be equals to L, ठीक है। इसने क्या बोला कि मान लें अगर एफ एक्स का ग्राफ जी एक्स के ग्राफ और एच एक्स के ग्राफ के बीच में लाई कर रखा है, बीच में लाई कर रखा है, बीच में लाई कर रहा है, ये हमें दे रखा है, एंड जो कोने वाले हैं जी और एच, इन दोनों का लिमिटिंग वैल्यू बराबर आ गया मान लिया ए पे, तो जो बीच वाला फंक्शन है उसका भी लिमिटिंग वैल्यू एल ही आएगा, ठीक है। इफ और देन में इतना जो पार्ट है कि एफ का ग्राफ जी और एच के बीच में है और ये दोनों लिमिट का वैल्यू बराबर है, ये तो हमारा रिक्वायर्ड कंडीशन हो गया, ये थ्योरम है, ये ठीक है। और देन के बाद जो ये लिखा गया है ये हमारा असर्शन हो गया, ये ठीक है। This theorem is called sandwich theorem, ये ठीक है, sandwich theorem, ये sandwich theorem का स्टेटमेंट है। स्क्वीज एंड प्ले थ्योरम भी बोलते हैं इसको कुछ लोग ना, स्क्वीज एंड प्ले थ्योरम, ये sandwich theorem, ठीक है। थ्योरम व्योरम कुछ नहीं है, सिंपल आईक्यू का एप्लीकेशन है। ऐसे ही बता सकते हैं कि मान लें अगर हम ए की बात करें तो उसने क्या बोला कि एफ का ग्राफ एच और जी के बीच में रहना चाहिए, तो एच का ग्राफ तो ये आ गया मान लिया, इसका वैल्यू एल की तरफ गया क्योंकि इसने बोला कि ए पे लिमिटिंग वैल्यू एच है, एल है। सबसे नीचे जो ग्राफ है वो जी का रहेगा, ये भी एल की तरफ जा रहा है, ये जी का ग्राफ है, ये एच का ग्राफ है। अब मेरे को पता है कि जो एफ का ग्राफ है वो इन दोनों ग्राफ के बीच में है ऐसे, सही है। अगर इन दोनों ग्राफ के बीच में है, ऊपर नहीं जा सकता नीचे नहीं जा सकता, तो ए की तरफ जाने पे इसे कहाँ जाना पड़ेगा, इसी वैल्यू की तरफ जाना पड़ेगा, और कोई चारा ही नहीं है इसके पास, ठीक है। तो ये तो बीच में सैंडविच बन गया, इसको ऐसे बोल सकते हैं, एच और जी के बीच में सैंडविच बन गया, तो जिधर एच और जी अगर ए की तरफ जा रहा है तो इसको भी वहीं जाना पड़ेगा, ये थ्योरम है, ये ठीक है। बस थ्योरम का स्टेटमेंट खत्म हो गया।
ठीक है, प्रूव करने के लिए ऐसे बोल सकते हैं, मान लिया इसमें लिमिट ले लिया पूरे में, तो लिमिट ले लिया तो इक्वालिटी लग जाएगा, ये ठीक है, इस ऊपर वाले पॉइंट के हिसाब से, तो ऐसे आ जाएगा कि limit x is tending towards a g x is less than equals to limit x is tending towards a f x is less than equals to limit x is tending towards a h x. अब ये जो कोने वाले की वैल्यू है ये बराबर है, तो ऐसे आ जाएगा L less than equals to f x का limit less than equals to L. तो अगर इधर भी एल है इधर भी एल है तो बीच वाले फंक्शन का वैल्यू एल ही होना पड़ेगा और इक्वालिटी को होल्ड करना ही पड़ेगा, और कोई ऑप्शन ही नहीं। ठीक है, ये तुम्हारा हो गया क्या, sandwich theorem. अच्छा, अब इसका यूज क्या क्या हो सकता है, इसका लिमिट में यूज क्या आ सकता है। एक तो थियोरेटिकल क्वेश्चंस हो गए, ये ठीक है। थियोरेटिकल क्वेश्चंस मतलब जैसे हमने एक ये पूछ लिया question, let fx lies between gx and hx and limit x is tending towards a gx is equals to 2 and limit x is tending towards a hx is equals to 7, then see then a part, sorry a part नहीं, first part, a तो यहाँ यूज करें, then first part कि limit x is tending towards a fx will belongs to 2 to 7। True false बताना है, ये ठीक है। क्वेश्चन में करना क्या है, ये बताना है कि ट्रू है या फॉल्स है। सेकंड पार्ट या B part, limit x is tending towards a f x belongs to 2 close to 7 close, ये ठीक है। उसने बोला कि एफ का जो ग्राफ है वो जी और एच के बीच में है, जी का लिमिटिंग वैल्यू 2 आ रहा है, एच का लिमिटिंग वैल्यू 7 आ रहा है, तो फिर जो एफ एक्स का लिमिट है वो 2 और 7 के बीच में आएगा स्ट्रिक्टली। और बी पार्ट ने क्या बोला है कि बीच में भी आ सकता है, बराबर भी हो सकता है। ठीक है, ये तो थियोरेटिकल क्वेश्चन हो गया। आंसर हमने पहले तो ग्राफिकली देखा कि ये बोलने की क्या कोशिश कर रहा है। इसने क्या बोला कि ए के ऊपर जो जी है उसका लिमिटिंग वैल्यू, ये जी है, इसका लिमिटिंग वैल्यू कितना है 2, ठीक है। ये एच है, इसका लिमिटिंग वैल्यू कितना हो गया 7।
ठीक है, ये एच एक्स का ग्राफ है और बीच में किसका ग्राफ आया यहाँ पे, बीच में आया एफ एक्स का ग्राफ। तो अब इसने पहले में तो क्या कंपेयर किया है, पहले में तो इसने ये बोला है कि जो एफ का लिमिटिंग वैल्यू है वो दो और सात के बीच में आएगा, ठीक है, स्ट्रिक्टली बीच में आएगा। तो पहले वाला तो गलत हो गया क्योंकि एफ का वैल्यू तो ऐसे भी जा सकते हैं, मतलब सेवन भी आ सकता है, इस इंटरवल में सेवन तो है ही नहीं, तो ए ऑप्शन तो गलत है, या फिर फर्स्ट का आंसर तो क्या है, फॉल्स। ये ठीक है, फॉल्स क्यों है, as limit x is tending towards a f x may be equals to two और सेवन, ठीक है, ये तो फर्स्ट पार्ट था। अब अगर हमने बोला ना कि फर्स्ट पार्ट गलत है तो बहुत सारे बच्चे टेम्प्ट हो रहे होंगे ये बोलने के लिए कि इसका मतलब है सेकंड पार्ट सही है, ये भी नहीं है, सेकंड पार्ट भी गलत है। सेकंड पार्ट गलत क्यों है? Sandwich theorem में तो क्या था कि जी और एच दोनों का वैल्यू एक ही तरफ जा रहा था, एल की तरफ, तो जो बीच में फंक्शन आया एफ, इसको भी वहीं जाना पड़ा, इसके पास और कोई ऑप्शन नहीं बचा, ठीक है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे क्या है, इसने पूरे स्टेटमेंट में ये तो कहीं नहीं बोला कि एफ का लिमिट एग्जिस्ट करता है। ऐसा भी हो सकता है कि एफ का लिमिट ही एग्जिस्ट ना करे, ठीक है। क्यों, कैसे हो सकता है कि ऐसे हो सकता है एक तरफ से तो वैल्यू इधर चला जाए और दूसरी तरफ से वैल्यू इधर चला जाए, तो ये तो लिमिट ही नहीं है एफ का, अल्टीमेटली तो बीच में ही रहना है। तो बीच में तो ऐसे हो सकता है कि एक तरफ से वैल्यू पाँच आ जाए, दूसरी तरफ से वैल्यू चार आ जाए, तो तो लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, फिर तो ये स्टेटमेंट गलत ही हो गया, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड वाला ये जो क्वांटिटी लिखा हुआ है limit x is tending towards a f x, ये तो फिर इसका मीनिंग ही नहीं होगा अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तो। तो फिर जब इसका मीनिंग ही नहीं है तो फिर ये टू और सेवन इस इंटरवल में कैसे आ सकते हैं? तो सेकंड वाले का आंसर इज ऑल्सो फॉल्स। जो sandwich theorem है उसमें तो क्या हुआ कि एफ और जी का जो वैल्यू, सॉरी एच और जी का जो वैल्यू है वो सेम तरफ जा रहा है, तो जो बीच में एफ है उसके पास ऑप्शन ही नहीं बचा, उसे भी वहीं जाना ही पड़ेगा, तो लिमिट को एग्जिस्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। ये फॉल्स हो गया। और ये फॉल्स क्यों हो गया? As limit x is tending towards a f x need not need not to exist, ठीक है, जरूरी नहीं है कि एग्जिस्ट करे। तो जो sandwich theorem है उसमें तो एक तो इस तरह से थियोरेटिकल क्वेश्चंस बन सकते हैं, ठीक है। दूसरा एक तरीका, एक तरह के क्वेश्चन ऐसे भी हो सकते हैं कि हमें मतलब दूसरे तरह के, चलो उस तरह के क्वेश्चन भी कर लेते हैं, ठीक है।